कोरोना वाइरस अभी तक हमारे लिए महज एक न्यूस था बहारी देशों की खबरे हम देख रहे थे लेकिन अब ये घुसाया है हमारे मुल्क में हमारे घरों में भारत में अभी तक कोरोना वाइरस पॉजिटिव 6 केस सामने आये हैं गायज मेरी ये वीडियो डर फिलाने के लिए नहीं बल्कि आपको अवेर करने के लिए हैं हम अवेर रहें यही इस वक्त वाइरस को रोकने के लिए सबसे बड़ी रोक था मैं इस वीडियो में मैं आकडो की बात नहीं करूंगी बात करूँगे उस टॉपिक पर जो इस वक्त हमारे लिए सबसे ज़ादा इंपोर्टेंट है और जो प्रशन हम सब के मन में डर बनाए बैठा है कि क्या आपको कोरणा वाइरस है? दोस्तो, इस हाई टाइम की हम इस घातक वाइरस को पहचाने क्योंकि ये दिल्ली, आगरा, लखनव, तेलंगना, जैपूर और बेंगलूरू जैसे शहरों तक आप पहुचा है इस वीडियो के एंड में मैं बाबा रामदिव द्वारा बताए नुसको की बात करूंगी जो कोरणा में लड़ने में कारगर साबित हो सकते हैं बने रहे वीडियो के एंड तक और अवेर रहने के लिए चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले सबसे पहले बात करते हैं सिम्टम्स की कि ऐसा क्या होगा हमारे शरीर में जिससे हमें सूचना मिलेगी कि हम कोरणा वायरे से संक्रमित हो सकते हैं इसके लक्षन सामान्य से हैं इसमें आप महसूस करेंगे सरदर्ध, नाक का वहना नाक से पानी निकलना, खासी आना, इसमें सूखी खासी आती है और गले में खराश रहना इसमें बुखार आता है जो 104 डिगरी तक पहुंच जाता है बार-बार छीक आती है और अगर आपको अस्तमा है तो आपको महसूस होगा कि आपका अस्तमा बिगड रहा है शरीर में थकान महसूस होती है शरीर टूटा टूटा लगता है और इसमें निमोनिया भी हो सकता है इस वाइरस से यंग यानी की फेफडो में सूजन आ जाती है इन सभी सिम्टम्स को पहचानना बहुत जादा जरूरी इसलिए है क्योंकि ये वाइरस बेहत तेजी से एक दूसरे से फैलता है अगर टाइम पे आप इन सिम्टम्स को पहचान ले तो आप अपने आसपास वालों को इसके संक्रमंट से बचा सकते हैं और अगर हॉस्पिटल टाइम पे पहुँचे तो 96% चांस है कि आप ठीक हो जाएंगे इसलिए वीडियो की शुरुआत में कहा था डरना नहीं है अवेर रहना है अब बात करते हैं कि कैसे हम अपने आपको इस वाइरस के संक्रमंट से दूर रख सकते हैं याने कि क्या precautions हैं जिसको हमें ध्यान में रखना है सबसे पहले हमें अपने हाथों को बार बार अच्छे से लगबग 20 सेकिंड लगा के धोना है अगर आप जल्दी में हैं तो एलकोहल बेस सेनिटाइजर का इस्तमाल करें हाथ दोना इसलिए जरूरी है क्योंकि ये वाइरस सर्फेस इस पर काफे दोनों तक जिन्दा रह सकता है तो अगर आपने किसी एलिन वस्तु को चुआ हो और आपने हाथ नहीं धोए तो अपने हाथों को आईज और माउथ के पास ना लेकर जाए एल्स यू कुट कंटामिनेट यॉरसल्फ भीर भडाके वाली जगों पर जाने से बचे और अगर जाना जरूरी है तो मास्क पहन कर जाए कोरणा वाइरस के लिए N95 मास्क रिगमेंडेड है अच्छा होगा कि अगर आप अपने लिए 2-3 मास्क खरीद कर घरों में रख ले इनकी बहुत जल्दी शॉटेज हो जाएगी और केमिस्ट की शॉप पर 10 गुना कीमत पर बिकने लग जाएंगे अनावशक यात्रा ना करें पहले सरकार द्वारा इंटरनाशनल ट्राइवल पर रोक लगा दी गई थी पर इस वक्त इंडिया में कुछ सिटीज में केस सामने आए हैं तो वहाँ ट्राइवल करने से बजे जिन लोगों को खासी जुखाम है उनसे दूरी बना कर रखे और उन्हें भी अवेर करें कि वो जल से किसी पास के हस्पटाल में बलड टेस्ट और स्वाब यानि की थ्रोट टेस्ट कर वाले जिससे पता लग जाए कि उन्हें कोरना वाइरस का संक्रमन्ट है या नहीं एक चीज जो हमें अभी से फॉलो करनी चाहिए वो ये है कि हात मिलाना और गले मिलना थोड़ा अवोइड करें फिजिकल कॉन्टाक जितना कम होगा उतना इस वाइरस का संक्रमन्ट कम होगा चीखते होए हैंकी या टीशू पेपर का इस्तमाल करें अगर आपके पास टीशू पेपर नहीं है तो अपने हातों का इस्तमाल ना करें इसकी वज़ाए अपनी कोनी का आप इस्तमाल चीखते वक्त इस तरीके से कर सकते हैं सरकार ने कुछ हेल्प्लाइन नंबर जारी किये हैं इनको आप नोट कर लें ये जरूर है कि कॉर्णा वाइरस का इलाज नहीं है लेकिन ये वाइरस उन लोगों को जादा नुकसान पहुचाता है जिनकी इम्म्यूनिटी वीक होती है चाइना जहां 3000 से जादा मौते हुई हैं उनमें 70% लोग बड़ी उम्र यानि की 70 के पार के थे बाबा राम देव की कुछ तिपनिया है इम्म्यूनिटी को लेकर इम्म्यूनिटी स्ट्रॉंग करने के लिए विटामिन सी जादा मात्रा में ले तुलसी, हल्दी, काली मिर्च और गिलोई का काड़ा बना कर पी है आप इस बात पर ध्यान दे कि मैं ये वाइरस का ट्रीट और चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर ले तो चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में